नमस्कार, सौभाग्य एस्ट्रोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे विवाह में एस्ट्रोलॉजी कैसे हेल्प कर सकता है। अगर किसी की भी शादी तय करनी हो तो उसमें एस्ट्रोलॉजी हमें क्या मदद कर सकता है। आप जान सकते हैं कि विवाह चाहे वो लड़का का हो या लड़की का हो, तय करने से पहले हम बहुत कुछ पता कर सकते हैं और सही डायरेक्शन में चलते हुए हम विवाह को जल्दी तय कर सकते हैं। वो कैसे ये तय किया जा सकता है? विवाह किस दिशा में होगा, लड़का कैसा होगा, वो कोई सरकारी जॉब में होगा या प्राइवेट जॉब में होगा, ज्वाइंट फैमिली में होगा या सिंगल फैमिली में होगा। तो इन सब ऑप्शन की मदद से आप कई ऑप्शन को छांट सकते हैं। जैसे मान लेते हैं किसी एक लड़की का रिश्ता तय करने के लिए हम सोच रहे हैं, हमारे पास कुंडली से ये विचार आया कि ये जो लड़की है जिसकी कुंडली है उसकी लाइफ में जो शादी होगी वो एक सरकारी जॉब वाले लड़के से होगी, इस डायरेक्शन में होने की संभावना है। लड़का जॉइंट फैमिली से हो सकता है। और मान लीजिए आपके पास कई ऐसे लड़कों का रिश्ता आ चुका है कि वो जॉइंट फैमिली में नहीं है, लड़का इंजीनियर है, अच्छा जॉब कर रहा है। अब आप जब इस इंजीनियर की तरफ या फिर कुंडली के अनुसार जॉइंट फैमिली में शादी होना है, आप सिंगल लड़का ढूंढ रहे हैं, तो आप कि, कितना भी घूमते रह जाएं वो शादी कहीं ना कहीं ब्रेक होगी, बाधा आई जाएगी, वो शादी तय नहीं हो सकती है। आप इंजीनियर से रिश्ता करने चले और कुंडली के अनुसार है कि लड़का सरकारी जॉब में होगा, तो अगर सरकारी इंजीनियर है तब तो मामला बन जाएगा, लेकिन वो अगर प्राइवेट सेक्टर में कितना भी अच्छा काम कर रहा होगा, लेकिन अगर कुंडली में ऐसे योग हैं तो वहाँ पे बात नहीं बनेगी। तो ये मदद एस्ट्रोलॉजी इस तरह से टूल की तरह काम करती है। आपके पास जो रिश्ता आ रहा है उसको आप वैसे ही छाँट सकते हैं। अगर किस्मत में सरकारी जॉब से होना है तो आपके पास ऑप्शन है सरकारी जॉब वाले लड़के, ज्वाइंट फैमिली या सिंगल फैमिली, इन चीज़ों की काफ़ी हद तक आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और उसके अनुसार आप आगे बढ़िए। डायरेक्शन का पता कर सकते हैं कि शादी किस डायरेक्शन में होगी, उसके अनुसार आगे बढ़िए। अपने शहर में होगी या दूर के शहर में होगी, जब भी इसकी आगे चर्चा करूँगा कैसे होता है ये सब। तो मान लीजिए अपने शहर में होनी है, पचास किलोमीटर के रेंज में होनी है और आप दूसरे शहर में ढूंढ रहे हैं, तो वहाँ आप ढूंढेंगे, परेशान तो होंगे पर बात नहीं बनेगी। तो क्यों ना हम इन चीज़ों का विचार करते हुए ऑप्शन को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं और सही डायरेक्शन में जाएंगे, आपकी शादी बिल्कुल बहुत ही जल्दी तय हो जाएगी। मैंने पहले ही बताया था एस्ट्रोलॉजी एक बहुत अच्छा टूल है जिसकी मदद से आप बहुत कुछ पता कर सकते हैं। तो एस्ट्रोलॉजी एक ऐसा टूल है जिसकी मदद से आप बहुत कुछ मालूम कर सकते हैं और अपने काम को आसानी से अंजाम दे सकते हैं। विवाह का विचार हम सातवें भाव से करते हैं। सातवें भाव का अगर संबंध चौथे घर से हो जाए तो शादी आपके पचास किलोमीटर के रेंज में ही होती है, यानी आपके नज़दीकी क्षेत्र में ही होगी। ज़्यादा से ज़्यादा पचास किलोमीटर साठ किलोमीटर के रेंज में शादी हो जाती है। अगर दसवें भाव से कनेक्शन आ जाए तो लड़का सरकारी जॉब में होगा, तो आप प्राथमिकता देंगे सरकारी जॉब वाले को ही। अगर दसवें से कोई कनेक्शन नहीं आया तो निश्चित ही शादी प्राइवेट सेक्टर में होगी। दसवां भाव आना अच्छा स्टेटस को भी बताता है। और जब हम वैवाहिक सुख का विचार करते हैं तो जब भी सातवें भाव का संबंध अगर छठे, आठवें, बारहवें और दसवें से हो जाए तो फिर ये अच्छा नहीं माना जाता है। यहाँ पे हम इन बुरे घरों को यूटिलाइज करेंगे। बारहवां घर अलगाव को दर्शाता है, सेपरेशन। कोई ज़रूरी नहीं है कि जब बारहवां घर आ जाए तो डाइवोर्स ही होगा, किसी न किसी कारण से सेपरेशन ज़रूर होगा, चाहे वह किसी नौकरी के कारण हो, ऐसा भी होता है कि जिससे हमारी शादी हुई है वो जॉब के कारण बाहर चला गया हो और हमें घर में रहना पड़ रहा हो, ये भी एक प्रकार का सेपरेशन ही है। तो जब भी बारहवां भाव आएगा तो कहीं ना कहीं चाहे वो काम से या फिर किसी झगड़े के कारण सेपरेशन हो, पर सेपरेशन होता ज़रूर है। ये सब कुछ डिपेंड करता है दशा और महादशा, प्रत्यंतर दशा, इन चीज़ों पे। कुंडली में अच्छे भाव होना भी, बुरे भाव होना भी, ये सभी होते हैं, पर डिपेंड करता है कि हमारा महादशा कौन सा चल रहा है, प्रत्यंतर दशा, दशा कौन सा चल रहा है, अंतर्दशा कौन सा चल रहा है। तो उन संबंधित ग्रहों के कारण कुंडली के फल फलीभूत होते हैं। मान लीजिए कुंडली में शादी का योग है या प्रेम विवाह का योग है, पर वो कब होगा, वो महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा बताएगा। जब भी उनका समय आएगा उस समय वो फलीभूत हो जाएगा। तो यहाँ एस्ट्रोलॉजी की मदद से आप कई सारी चीज़ों की जानकारी प्राप्त करते हैं और उनका जब भी बुरे घरों से कनेक्शन बन जाए तो उसका निदान भी कर सकते हैं। उसको निष्प्रभावी करने के लिए हमें बुरे घर का यूटिलाइजेशन, कर्म अलाइनमेंट, अपने कर्म के द्वारा चेंजिंग। यहाँ पे एक बात मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि यह सब हमारे कर्मों पे बहुत कुछ डिपेंड करता है। कर्मों की मदद से ही बहुत कुछ परिवर्तन किया जा सकता है, अच्छे फल, बुरे फल। जैसे एस्ट्रोलॉजी ये नहीं कहता कि आपकी हंड्रेड परसेंट नौकरी है। अगर आपकी नौकरी के योग तो चल रहे हैं, पर जब आप पढ़ाई नहीं करेंगे, कर्म करेंगे नहीं, तो वो फलीभूत नहीं होगा। तो यहाँ पे कर्मा अलाइनमेंट टेक्निक के सहारे आप बुरे फल को अच्छे में बदल सकते हैं और आपका कर्म ही है जो अच्छे फल को भी बुरे में बदल देगा। आपकी कुंडली में नौकरी के योग हैं, शादी के योग हैं, पर आपने उस दिशा में कोई कर्म किया ही नहीं, तो वो फलीभूत नहीं होंगे। इसलिए कर्म को प्रधान कहा गया है। एस्ट्रोलॉजी टूल तो है, वो आपको बता सकता है कि आपके पास आपको ये मिल सकता है इस समय के, इस ड्यूरेशन टाइम पीरियड के दौरान आपको ये फल मिल सकता है। आप चाहें तो अपने कर्म के ज़रिए उसको पा सकते हैं या बुरे फल को निष्प्रभावी कर सकते हैं, अगर आपको पहले पता चल जाए। यही होता है कर्मा अलाइनमेंट। इसके बारे में हमने पहले भी वीडियो में बताया हुआ है, आप हमारे चैनल पर जाके संबंधित वीडियो को देख सकते हैं।
तो आज के लिए इतना ही। हमारे पेज से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारा व्हाट्सएप नंबर या कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे लिखा आ रहा है। किसी भी समस्या या परामर्श के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। वीडियो को ध्यान से सुनने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।